हेलो एवरीवन एंड नमस्कार सभी को। मैं Vinod Modi from Beatrice Sindri, this is Priman classes channel. आज मैं आप लोग को Jcece के थ्रू जो नोटिस आया है बी एच, ठीक है, B B S C A H agriculture and forestry, जो कोविड नाइन्टीन के कारण बहुत लेट हो चुके हैं 2020 का सेशन, लेकिन एग्जाम होने जा रहा है। ठीक है, नोटिस आ चुका है कि एग्जाम होने जा रहा है। ठीक है, Admitcard कब से डाउनलोड होंगे, Admitcard मैं पूरा डिटेल बताने वाला हूँ, प्लीज़ आप वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें। तो B B S C A H agriculture forestry जो Jcece के थ्रू एग्जाम होगा वो उसका Admitcard 12 जनवरी 2021 से लेकर आपको 17 जनवरी 2021 आपके मोबाइल या जो नंबर रजिस्टर किए थे एप्लीकेशन फॉर्म भरने के समय या ईमेल, उस पर आपको लिंक भेज दिया जाएगा। अगर किन्हीं को किसी तरह का कोई त्रुटि हो, गलती हो, तो आप Jcece के मेल नंबर, मेल ईमेल पे आप मेल कर सकते हो एक एप्लीकेशन, और आपको डॉक्यूमेंट जो आपको सुधरवाना, नाम, पिता का नाम या कैटेगरी जो या डेट ऑफ बर्थ, वो आपको प्रूफ भेज के आपको सुधरवा लेना है। ठीक है, ठीक, तो ज, ज, मेल जो ईमेल मेल है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। Admitcard आपका 12 जनवरी 2021 से लेकर 17 जनवरी 2021 तक होंगे डाउनलोड। आपका एग्जाम जो एग्जाम होगा सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, आपका जो सारा सेंटर रांची में ही होंगे। ठीक है, आपका एग्जाम 18 जनवरी 2021 से लेकर, अ, 18 जनवरी 2021 से लेकर 20 जनवरी 2021 तक। Admitcard आपका 12 जनवरी से लेकर 17 जनवरी 2021 तक डाउनलोड होंगे। आपका एग्जाम 18 जनवरी 2021 से लेकर 20 जनवरी 2021 तक होंगे। ठीक है, और आपका जो फाइनल मेरिट लिस्ट या Result जो निकलेंगे वो 28 जनवरी 2021 को निकलेंगे। आपका फर्स्ट राउंड ऑफ Counseling कब होंगे, ठीक है, वो भी सारा मैं डिटेल आपको बना दिया हूँ। 30 जनवरी 2021 से लेकर 3 फरवरी 2021 तक आपका फर्स्ट राउंड ऑफ Counseling होगा, फिर सेकंड राउंड ऑफ Counseling भी होगा, वो मैं सारे डिटेल बताया हूँ। प्लीज़ आप वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें। ठीक है, चलिए मैं बिना लेट किए हुए मैं आपको पूरा डिटेल्स बताता हूं। अगर किन्हीं को किसी तरह का कोई डाउट हो तो कमेंट करके या whatsapp नंबर जो दिया रहेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से आप मैसेज कर सकते हो। जो मैं पीडीएफ अभी दिखाने वाला हूं वो मैं telegram channel Priman Classes के नाम से जो बनाया उसमें अपलोड कर दिया हूं। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, पीडीएफ का आप डाउनलोड कर लेना। ठीक है, चलिए मैं बिना लेट किए हुए बताता हूँ एक एक पॉइंट, आप प्लीज ध्यान बने सुने। मैं आप लोग को B B S C A H Agriculture और Forestry का exam date, ठीक है, Jcece ने नोटिस दे दी है 2020-21 के लिए। मैं आपको इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूं कि आपका एग्जाम कब होगा, Admitcard कब होंगे। ठीक है, इस बार आपका कोविड नाइन्टीन के कारण बहुत लेट हो चुका है, लेकिन एग्जाम लेके ही आपको फॉरेस्ट्री, एग्रीकल्चर या BVSc, ठीक है, Jcece के थ्रू जो होती है AH, उसके थ्रू आपका एग्जाम होगा। मैं आपको ये बता रहा हूँ कि Admitcard या डेट ऑफ जो सुधारना है क्या क्या है वो प्रोसेस मैं बता रहा हूँ इस वीडियो में। ठीक है, तो आप वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि आपको J C C E, jcece.jharkhand.gov.in पे आपको क्लिक करना है, क्रोम पे सर्च करना है। करने के बाद आपका ये पेज खुलेगा। ये पेज खुलने के बाद आपको जाना है, ठीक है, आपको जाना है इंपॉर्टेंट नोटिस में। उसके बाद कंटिन्यू रीडिंग।
उसके बाद आपको देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ठीक, यहाँ पे आपको नहीं दिखा, नहीं था ना, तो आपको जाना है फिर बैक, बैक जाने के बाद आपको जाना है एग्जामिनेशन नोटिस में। एग्जामिनेशन नोटिस में कंटिन्यू, यहाँ पे दिख रहा होगा झारखंड संयुक्त प्रवेश परीक्षा के आयोजन तथा विभिन्न पाठ्यक्रमों में नामांकन हेतु अनुशंसा के लिए आयोजित की जाने वाली ऑनलाइन साक्षात्कार से संबंधित अति आवश्यक सूचना, उस पर आपको क्लिक करना है। उस पर आपको ये पीडीएफ खोलना है। देखिए ये पीडीएफ आपको खुलने के बाद, ये पीडीएफ आपको खुलने के बाद देखिए यहाँ लिखा हुआ है कि Jharkhand combined entrance competitive exam दो, दो हज़ार बीस का इंपॉर्टेंट नोटिस आया है। एक कंप्यूटर बेस्ड आपका जो टेस्ट होगा वो कंप्यूटर बेस्ड होगा। 18 जनवरी 2021 से लेकर 20 जनवरी 2021 तक ये एग्जाम आपका होगा। एग्रीकल्चर आपका AH, ठीक है, फॉरेस्ट्री, ठीक है, ये सब के कारण। और अगर देखिए क्या है, पूरा मैं पढ़ा के समझा रहा हूँ, प्लीज़ ये वीडियो क्या होगा, लंबा होगा लेकिन आपको समझ में आएगा। तो इसमें बोल रहा है कि निर्धारित पाँच आठ के आलोक में निर्धारित तिथि एवं समय तक ऑनलाइन आवेदन पत्र भर चुके आवेदकों को एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि उक्त परीक्षा रांची के विभिन्न परीक्षा केंद्रों पर कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट सीबीटी मोड में दिनांक अठारह एक दो हज़ार इक्कीस से ले दिनांक बीस एक दो हज़ार इक्कीस तक आयोजित की जाएगी। दूसरा, परिषद द्वारा आवेदकों को निर्गत किए जाने वाले ऑनलाइन प्रवेश पत्र, ऑनलाइन Admitcard में आवेदकों से संबंधित विवरणी भी अंकित रहेगी तथा नाम, पिता का नाम, जन्मतिथि, कोटि, कोटा इत्यादि। यदि उन प्रविष्टियों में किसी संशोधन या सुधार की आवश्यकता हो तो दिनांक बारह एक दो हज़ार इक्कीस से दिनांक दो बीस दो बीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक साक्ष्य के साथ एक स्वस्थ लिखित आवेदन पत्र, ठीक है, आपको ये प्रूफ के साथ एक आपको एप्लीकेशन लिखना होगा और email ID J C C E B board at the rate Gmail dot com पर आपको भेजना है। सुनिश्चित करेंगे जिसके आधार पर परिषद द्वारा संबंधित विवरणी में संशोधन किया जाएगा। उक्त निर्धारित तिथि के बाद परिषद कार्यालय को पर्याप्त किसी भी आवेदन पत्र विचार नहीं किया जाएगा तथा इसके लिए परिषद उत्तरदायी नहीं होगा। अगर आपको किसी तरह का कोटि कोटा, पिता का नाम या अपना नाम, जन्मतिथि अगर गलत है, ठीक है, कास्ट वगैरह, तो आप ईमेल आईडी ये जो दिया हुआ है J C C E board at the rate Gmail dot com पर आप मेल कर सकते हैं। और बारह जनवरी दो हज़ार इक्कीस से लेकर बीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक आपको एक साक्ष्य देना होगा, मतलब कि प्रूफ कि मेरा ये है, और एक एप्लीकेशन लिखकर ईमेल पे आपको मेल करना है। ईमेल पे एग्जाम जो होगा एक कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा और रांची में ही सेंटर सबको पड़ेंगे, ठीक है। और एग्जाम आपका अठारह जनवरी से लेकर दो बीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक होंगे, ठीक है। सी एम एल रैंक अनुरूप अंकित किए जाएंगे। अट्ठाईस एक को परिषद की वेबसाइट पर प्रकाशित जाएंगी। अभ्यर्थियों का सी एम एल रैंक तथा उनके दावे के अनुरूप कोटि कोटा रैंक भी अंकित रहेगा, ठीक है, अट्ठाईस जनवरी दो हज़ार इक्कीस को, ठीक है। परीक्षा फल प्रकाशन के उपरांत, ठीक है, जो परीक्षा फल आएगा, रिजल्ट आएगा, उपरांत B V S C and A H, B S C honours agriculture, B S C forestry, B tech dairy technology, B tech agriculture engineering, B B F S C bachelor of fish fisheries science and B S C honours Horticulture पाठ्यक्रमों में सीटों का आवंटन अभ्यर्थियों के मेधा इच्छा के अनुसार ऑनलाइन साक्षात्कार के माध्यम से की जाएगी। संबंधित संस्थानों में नामांकन के समय अभ्यर्थियों को सीट आवंटन के अनुरूप प्रमाण पत्र पत्रों प्रस्तुत करना अनिवार्य होगा, अन्यथा वे नामांकन से वंचित हो जाएंगे। अतः अभ्यर्थियों को सलाह दी जाती है कि वे उसी कोटि कोटा के सीट को दावा करें जिसके लिए वांछित प्रमाण पत्र पत्रों उनके पास उपलब्ध है। वांछित प्रमाण पत्रों के प्रारूप परिषद की वेबसाइट पर डाउनलोड कॉलम में है। ठीक है, तो बोल रहे कि रिजल्ट जो आएंगे अट्ठाईस जनवरी दो हज़ार इक्कीस को, उसके बाद BVSc AH, ठीक है, बीएससी ऑनर्स और एग्रीकल्चर फॉरेस्ट्री बीएस, ठीक है, BTech dairy technology, BTech agriculture engineering, B B F S C bachelor of fisheries science, B S C honours horticulture, ये सब के जो एडमिशन होना है उनके रिजल्ट काउंसलिंग के बेसिस पे होगा और वे काउंसलिंग में वही सीट को अपना दावित करें, ठीक है, जो उनके पास प्रमाण पत्र हो, उनके पास डॉक्यूमेंट्स हो, वो ऐसा ना करें जिससे वो उनका नाम कैंसिल या वो काउंसलिंग ना एडमिशन ना हो सके, ठीक है, जो पत्र ना हो डॉक्यूमेंट्स हो, ठीक है। तो टाइम शेड्यूल अब मैं बता रहा हूँ कि इंपॉर्टेंट डेट्स जो है, time schedule for conduction of Jharkhand combined entrance competitive examination दो हज़ार बीस, issue of online admit card link will be share to the individual registered mobile number and email ID. सबका ये लिंक जो है उसके इंडिविजुअल रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी में आ जाएंगे। बारह एक दो हज़ार इक्कीस से लेकर सत्रह जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक वो अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक उसका मोबाइल या ईमेल आईडी में जाएंगे, ठीक है। डेट ऑफ एग्जामिनेशन ये अठारह जनवरी से लेकर बीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक आपका एग्जाम होगा। Seeking objection in their question and answer keys provided his or email ID by the board. जो अगर वो अपना ऑब्जेक्शन कर सकते हैं कि मेरा ये क्वेश्चन गलत क्यों हुआ, सही ये आंसर ये होना चाहिए, तो वो, वो बाईस जनवरी दो हज़ार इक्कीस से लेकर तेईस जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक कर सकते हैं। पब्लिकेशन ऑफ रिजल्ट, रिजल्ट आपका जो आएगा वो अट्ठाईस जनवरी दो हज़ार इक्कीस को आएगा, ठीक है, अट्ठाईस जनवरी, ट्वेंटी एट जनवरी दो हज़ार इक्कीस को आएगा, ठीक है। परिषद द्वारा पूर्व में प्रकाशित विज्ञापन ये एक सात दो हज़ार बीस की कंडिका तथा वेबसाइट पर भारित अधिसूचना की संबंधित कंडिकाओं को उपयुक्त के अनुसार संशोधित समझा जाए तथा शेष नियम एवं शर्तें यथावत रहेगी, जो था वही है, ठीक है। तो परिषद द्वारा आयोजित की जाने वाली प्रथम एवं द्वितीय, मतलब कि फर्स्ट राउंड और second round of online counselling जो होगा वो आपको बता रहे हैं। तो time schedule for first round of online counselling जो होगा बी एच बी, ठीक है, B B S C A H agriculture forestry, ठीक है, वगैरह वगैरह के लिए जो एडमिशन होना, हॉर्टिकल्चर, ये सब में starting date of online registration and choice filling जो होगा वो तीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस को होगा और लास्ट डेट जो है online registration and choice filling, और वो खुद ऑटो लॉक हो जाएगा, ऑटो लॉक का सिस्टम नहीं रहेगा, वो खुद अपने आप तीन फरवरी दो हज़ार इक्कीस को खुद वो अपने आप क्या होगा, लॉक हो जाएगा, ऑटो लॉक होगा, ठीक है। तीस जनवरी से लेकर तीन फरवरी दो हज़ार इक्कीस तक आप चॉइस फिलिंग कर सकते हैं। Seat allotment and downloading of provisional seat allotment letter ये पाँच फरवरी दो हज़ार इक्कीस से लेकर दस फरवरी दो हज़ार इक्कीस तक, और document verification and admission in the concern institute ये पाँच फरवरी दो हज़ार इक्कीस से लेकर दस फरवरी दो हज़ार इक्कीस तक। अब time schedule for second round of online counselling for different courses, seat allotment and downloading, ठीक है, seat allotment and downloading of provisional seat allotment letter ये पंद्रह फरवरी दो हज़ार इक्कीस से लेकर अठारह फरवरी दो हज़ार इक्कीस, और document verification and admission in the concern institute पंद्रह फरवरी दो हज़ार इक्कीस से लेकर अठारह फरवरी दो हज़ार इक्कीस तक। तो आपको एक ही बार चॉइस फिलिंग करने का ऑप्शन दिया जाएगा, सेकंड राउंड का सीट सीट अपग्रेडेशन होगा, यही आपका दिया हुआ। अभ्यर्थियों द्वारा संस्थान और ये कि इस पर आप विजिट करते रहे। अभ्यर्थियों द्वारा संस्थान संस्थानों तथा पाठ्यक्रम पाठ्यक्रमों का प्राथमिकता के के अनुसार विकल्प भरने के लिए परिषद द्वारा एक ही अवसर दिया जा रहा है। विकल्पों को भरने की संख्या पर कोई प्रतिबंध नहीं, इसीलिए बोला जा रहा है कि आपको काउंसलिंग बहुत ज़्यादा से ज़्यादा करना है, ज़्यादा से ज़्यादा कॉलेज सेलेक्ट करना है और आपको सिर्फ सेकेंड राउंड में अपग्रेडेशन होगा, ठीक है। आपको चॉइस फिलिंग फिर नहीं दिया जाएगा, काउंसलिंग नहीं होगा, सिर्फ अपग्रेडेशन होगा। इसलिए सलाह दिया जाता है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा विकल्प को भरें, ठीक है, ऑप्शन को डालें। तो अभ्यर्थियों को अवबंधित सीट मतलब कि सीट अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करने से पहले एक मैंडेटरी आएगा, accepted and participated in the next round of counselling और accepted and not participated in the next round of counselling. अगर आपको मनचाहा ब्रांच और वगैरह मिल गया कॉलेज तो accepted and not participated in the next round करना है। अगर आपको अपग्रेडेशन करवाना है तो accepted and participated participate in the next round of counselling choose करना है। अगर अभ्यर्थियों को प्रथम संस्कार में प्रथम विकल्प आवंटित हो जाता है कि तो द्वितीय संस्कार के लिए पात्र नहीं होंगे, ठीक है। तो ऐसे अभ्यर्थी बोल रहे हैं कि कैंडिडेट जिनको प्रथम फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग में उनका सीट अगर जो फर्स्ट में एग्रीकल्चर डाले थे और एग्रीकल्चर उनको मिल गया तो उनको सेकेंड राउंड में पार्टिसिपेट करने का मौका नहीं दिया जाएगा, ठीक है, वो समझ में आना चाहिए, ठीक है। अगर जिन्हीं को होगा जो नीचे से नीचे मिला ऊपर टॉप बचा रह गया, ठीक है, तो उनको वो मिलेगा, ठीक है, ये समझ में आया होगा। और अब मैं अब बता रहा हूँ प्रथम संस्कार से नामांकित अभ्यर्थियों के द्वितीय संस्कार में कोई संस्थान पाठ्यक्रम पुनरावर्ती पुनरावर्तित होता है तो पूर्व मतलब कि प्रथम संस्कार से नामांकित अभ्यर्थी को अगर दूसरा संस्कार में है अगर वो भाग लेता है और होता है तो पूर्व आवंटित संस्थान पाठ्यक्रम में उनका नामांकन स्वतः समाप्त हो जाएगा। मतलब कि अगर सेकंड राउंड में उसका दूसरा कॉलेज मिल जाता है वो चूज किए, ठीक है, नीचे से दूसरा, तो पहला वाला उसका कैंसिल हो जाएगा, दूसरा वाला में उसको फिर एडमिशन लेना होगा। काउंसलिंग फी, काउंसलिंग फी आपका general E W S B C one B C two के लिए चार सौ है और एस सी एस टी और female candidates of all categories अढ़ाई सौ रुपये हैं, ठीक है, टू हंड्रेड फिफ्टी। ये आपका credit card, debit card, net banking, UPI के थ्रू पेटीएम वगैरह से आप पेमेंट कर सकते हैं। ये आपका नॉन रिफंडेबल होगा, ठीक है। तो ये आपको पूरा डिटेल समझ में आया होगा। तो आपका ये नोटिस आ गया कि इसका एग्जाम होंगे और 18 जनवरी से लेकर 20 जनवरी 2021 कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा और ये आपका रांची में होगा। Admitcard 12 जनवरी से लेकर 17 जनवरी 2021 तक आपके जीमेल या मोबाइल पर मैसेज कर दिया जाएगा, ठीक है, उससे आप लिंक भेज दिया जाएगा, वहाँ से आप Admitcard डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है।